M C D ने दिल्ली में जिन लोगों को तहबाजारी के तहत कियोस्क अलाउड किया हुआ है, उन लोगों के पिछले कई साल से फीस जमा नहीं हो पा रही। इस कारण MCD को करोड़ों रुपए के रेवेन्यू का नुकसान हो रहा है। इतना ही नहीं, प्रत्येक जोन में अवैध रूप से लगे सैकड़ों कियोस्कों की वजह से ही MCD को आर्थिक नुकसान उठाना पड़ रहा है। ज़्यादातर कियोस्कों के पास MCD का अलॉटमेंट लेटर नहीं है। इस वजह से MCD के कई I T विभाग के पास ज़्यादातर कियोस्क का कोई रिकॉर्ड नहीं। इस वजह से पिछले कई सालों से कियोस्क की फीस जमा नहीं हो पा रही। इसका सीधा असर MCD के रेवेन्यू पर पड़ रहा है। दरअसल MCD के रिकॉर्ड के हिसाब से दिल्ली के सभी बारह जोनों में ग्यारह हज़ार सात सौ उनतीस कियोस्क लगे हुए हैं। इस समय सिटी एस पी जोन में सबसे अधिक तीन हज़ार एक सौ छियानवे कियोस्क लगे हुए हैं। सेंट्रल जोन ने एक हज़ार सात सौ चौंतीस कियोस्कों के साथ दूसरे नंबर पर है, तो वहीं सबसे कम कियोस्क शाहदरा साउथ जोन में लगे हैं। MCD के रिकॉर्ड के हिसाब से शाहदरा साउथ जोन में सिर्फ एक ही कियोस्क लगा हुआ है। हैरानी की तो बात यह है कि MCD खुद मानती है कि नौ सौ पैंसठ कियोस्क ऐसे हैं जो किसी भी जोन में नहीं आते। सूत्रों का कहना है कि सिविल लाइन जोन में ऑन रिकॉर्ड सात सौ आठ कियोस्क लगे हैं, जबकि अवैध रूप से लगे कियोस्क की संख्या इससे कहीं ज़्यादा है। अकेले मुखर्जी नगर वार्ड में ही पाँच सौ पचास के करीब कियोस्क लगे हुए हैं। इसी तरह से मलकागंज में भी दो सौ से अधिक कियोस्क लगे हुए हैं। MCD ने एक महीने पहले मुखर्जी नगर और तिमारपुर में अवैध तौर पर लगे और नियमों का उल्लंघन करने के आरोप में पच्चीस और तीस कियोस्क को सील किया था, लेकिन कुछ समय बाद सभी कियोस्क फिर खुल गए। छह बाई चार फीट वाले कियोस्क की सालाना फीस बाईस हज़ार रुपये, सात बाई पाँच फीट वाले की फीस चालीस हज़ार रुपये और आठ बाई छः फीट वाले कियोस्क की फीस पचास हज़ार रुपये है। ज़्यादातर कियोस्क निर्धारित साइज से बड़े हैं। नियमानुसार किसी भी कियोस्क पर फूड आइटम नहीं बनाया जा सकता। ज़्यादातर कियोस्क पर नियमों की धज्जियां उड़ रही है।